Like a Hellcat.
अनाज मंडी अग्निकांड को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। कहा जा रहा है कि चार मंजिले इमारत के सेकंड फ्लोर पर केमिकल रखा हुआ था। इसकी वजह से आग ने चंद मिनटों में विकराल रूप धारण कर लिया और देखते ही देखते पूरी इमारत को अपने जद में ले लिया। इससे किसी को संभलने का मौका नहीं मिला और दम घुटने से कई लोगों की मौत हो गई। जिस समय इमारत में आग लगी थी, उस वक्त सभी लोग गहरी नींद में सो रहे थे। इसकी वजह से हताहतों की संख्या और बढ़ गई। कहा जा रहा है कि फैक्ट्री के मैनेजर फुरकान ने मुख्य गेट पर ताला लगा दिया था। ऐसे में आग लगने पर लोग इमारत से बाहर नहीं भाग पाए। ऐसे में 43 लोगों की मौत हो गई। बताते चले कि इस अग्निकांड के बाद पुलिस ने बिल्डिंग के मालिक इमरान के भाई रेहान को गिरफ्तार कर लिया है। न्यूज़ 18 से विशेष बातचीत के दौरान इमरान ने बताया कि पुलिस अब जब भी मुझे बुलाएगी मैं तफ्तीश के लिए सामने जरूर जाऊंगा। इस हादसे के मुख्य दो कारण हैं। पहली वजह सुबह के वक्त अचानक बिजली का शॉर्ट सर्किट का होना है। उसके बाद उसकी चिंगारी नीचे रखे केमिकल सोल्यूशन के बॉक्स पर जा गिरी। इसके चलते चिंगारी अचानक काफी तेजी से फैल गई और देखते ही देखते आग ने भयानक रूप धारण कर लिया। कहा जा रहा है कि सुलेसन में आग पकड़ते ही उससे खतरनाक धुएं निकलने लगे। ऐसे में दम घुटने से कई लोगों की मौत तुरंत मौत हो गई। हादसे वाली रात को फुरकान ने एक ट्रक में सामान को पैक करवाया था। ट्रक पर सामान की पैकिंग होने के बाद फुरकान सोने के लिए चला गया और फैक्ट्री के मुख्य द्वार पर ताला लगा दिया, जिससे आग लगने के बाद कोई मजदूर बाहर नहीं निकल सका। जानकारी के मुताबिक इस बिल्डिंग में करीब 12 फैक्ट्रियां हैं, जिसमें खिलौने बनाने, कैप बनाने और महिलाओं के पर्स बनाने सहित कई प्रकार के काम होते थे। हर फ्लोर पर छह कमरे बने हुए हैं। इस बिल्डिंग के मालिक के मुताबिक करीब 100 से ज्यादा कारीगर मजदूर एक साथ यहां काम करते। P L said like share comment and subscribe news 24 RJ Hindi.